सभी साथियों को मेरा नमस्कार। हेलो, मैं हूं Sandeep Kumar. आज आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले सभी साथियों से निवेदन है, आप हमारे यूट्यूब चैनल एडुटेक गुरुजी को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आइए स्टार्ट करते हैं engine एंड इट्स कंपोनेंट्स। हमने दोस्तों engine को हम तीन भागों में कंप्लीट करेंगे, जिसका हमने पहला जो पार्ट है वो वीडियो हमने डाल दी है। आप वीडियो चैनल पर जाके वीडियो को देख सकते हैं। Engine एंड इट्स टाइप के नाम से है, जिसमें engine के बारे में और engine के प्रकार के बारे में बताया गया है। आज हम डिस्कस करेंगे Part-2 में engine के मुख्य हिस्सों के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। कंपोनेंट्स ऑफ आईसी engine यानी इंटरनल कंबशन engine के मुख्य हिस्सों के बारे में। तो सबसे पहले है सिलेंडर, यानी सिलेंडर की अगर हम बात करें तो जो सिलेंडर होता है इसके अंदर क्या होता है, पिस्टन क्या करता है, अप डाउन करता है, और इसके अंदर कंबशन चैम्बर के अंदर क्या एयर फ्यूल मिक्सर इसके अंदर इग्नाइट होता है। तो जिसके अंदर इग्नाइट होता है उस कंस्ट्रक्शन को हम क्या बोलेंगे, सिलेंडर बोलेंगे। The cylinder is the space through which the piston travel propel to the energy generate from the combustion of the air fuel mixture in the combustion chamber. यानी कंबशन चैम्बर के अंदर पिस्टन क्या करता है, ट्रेवल करता है एनर्जी जनरेट करने के लिए कंबशन चैम्बर के अंदर एयर फ्यूल मिक्सर की। तो इसको हम क्या बोलेंगे, सिलेंडर बोलेंगे। और सिलेंडर किस चीज़ से बना होता है, मेटल की हम बात करें तो मेटल इसका यूज़ होता है कास्ट आयरन का। और जो हैवी ड्यूटी engine होता है उसके अंदर क्या है, एलो स्टील और एल्यूमिनियम एलो स्टील का प्रयोग किया जाता है। अगर हम लेआउट डायग्राम की बात करें, लेआउट डायग्राम ऑफ सिलेंडर, तो सिलेंडर, सिलेंडर का लेआउट डायग्राम देखने के लिए अगर आप चित्र में देखें तो सबसे फ्रंट में आपको दिखाई दे रहा है पिस्टन। तो पिस्टन जिसके अंदर अप डाउन करता है वो पूरा क्या है, सिलेंडर होता है। इसके अलावा engine के मुख्य हिस्से और भी इसके साथ दिए गए हैं, crankshaft, connecting rod, spark plug, camshaft, valve, intake, exhaust. तो ये सभी क्या है, कुछ इसके मुख्य बाहरी हिस्से हैं। इसके बाद आता है सिलेंडर हेड। सिलेंडर हेड की हम बात करें, सिलेंडर हेड क्या होता है, सिलेंडर जो होता है उसके ऊपर जो जिसको माउंट किया जाता है उसको हम क्या बोलेंगे, cylinder head. In an internal combustion engine the cylinder head often sit above have cylinder to top of the cylinder block. यानी सिलेंडर ब्लॉक के ऊपर जो हम माउंट करते हैं उसको हम क्या बोलेंगे, सिलेंडर हेड बोलेंगे। It closes in the top of the cylinder forming the combustion chamber. This joint is sealed by the head, head gasket. और इन दोनों को जोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, हेड गैस्केट का प्रयोग किया जाता है, जो लीकेज ना हो, लीकेज, लीकेज को रोकने के लिए हेड गैस्केट का इसके अंदर प्रयोग किया जाता है। This joint is sealed by head gasket. In most engine the head also provide space for the passage that feed air and fuel to the cylinder.
And that allow the exhaust to escape, और जो एग्जॉस्ट होती है उसको भी निकालने के लिए इसमें दो तरह के वाल्व होते हैं, इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व भी इसके अंदर फिट होते हैं सिलेंडर हेड के अंदर। और भी मुख्य हिस्से होते हैं, जैसे पेट्रोल इंजन की बात करें तो स्पार्क प्लग, और डीजल इंजन की बात करें तो फ्यूल इंजेक्टर, केम शाफ्ट होती है, केम फ्लोवर, ये कुछ इसके जो सहायक हिस्से जो इसके साथ फिट होते हैं। मटेरियल की बात करें तो material use for cylinder head is cast iron और एल्यूमिनियम एलोय। ये कास्ट आयरन और एल्यूमिनियम एलोय यानी मिश्र धातु के साथ इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, इसकी, इसको बनाया जाता है। इसका हम लेआउट डायग्राम देखें तो लेआउट डायग्राम के द्वारा भी आप इसको अच्छी तरह समझ सकते हैं। ये पूरा जो ऊपर का जो हिस्सा होता है सिलेंडर हेड का जो स्ट्रक्चर है वो डायग्राम के थ्रू बताया गया है और इसके मुख्य हिस्से इसके साथ भी दिखाए गए, जैसे cam shaft, valve rocker, valve clearance adjuster, rocker shaft, spring, इसके साथ इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व भी होते हैं। तो ये कुछ मुख्य हिस्से जो इसके साथ अटैच होते हैं सिलेंडर हेड के साथ। इसके बाद हम बात करते हैं पिस्टन, piston ring की। पिस्टन क्या होता है? Piston is the heart of an engine, यानी एक इंजन का क्या है, दिल है, पिस्टन को हम बोल सकते हैं। The function of the piston are compress the charge during the compression stroke and transmit the gas force to connecting rod and then the crank during power stroke. यानी जो पिस्टन है वो क्या करता है, इसका फंक्शन क्या है, जो चार्ज इसके अंदर एंटर करता है उसको कंप्रेस करता है, फिर उसको पावर के रूप में जनरेट करता है, उसके बाद फिर इसको एग्जॉस्ट के रूप में बाहर भी करता है। तो ये काम क्या होता है, पिस्टन का होता है। The piston of IC engine are use usually made of, यानी जो कास्ट आयरन का ये बना होता है, कास्ट स्टील का और एल्यूमिनियम एलॉय का, ये तीन तरह की जो धातु हैं उनका इसकी जो कंस्ट्रक्शन होती है इसको बनाया जाता है। The aluminium alloy has the advantage of higher thermal conductivity, यानी एल्यूमिनियम एलॉय का इसलिए क्यों क्यों बनाया जाता है, क्योंकि इसका लाभ क्या है, हायर थर्मल कंडक्टिविटी है एंड लोअर स्पेसिफिक ग्रेविटी है, इसलिए इससे एल्यूमिनियम एलॉय का ज़्यादातर पिस्टन का प्रयोग किया जाता है बनाने के लिए धातु का। The piston ring की हम बात करें तो इसमें piston ring दो प्रकार की यूज़ की जाती है, compressed, compressed ring, compression ring और ऑयल रिंग। इसमें दो तरह की रिंग का प्रयोग इसलिए किया जाता है, जो कंप्रेशन रिंग होती है, जो ऊपर का जो एयर फ्यूल मिक्सर होता है उसको वो सिलेंडर के नीचे जो क्रैंक केस होता है उसमें नहीं आने देती, और जो ऑयल रिंग होता है उसका कार्य क्या होता है, जो ऑयल अंदर लुब्रिकेट होता है इंजन के अंदर, उस ऑयल को क्या है ऊपर का जो एयर फ्यूल मिक्सर होता है उसके अंदर इसको मिलने नहीं देता। तो ये एक तरह का सील का काम करते हैं दोनों रिंग जो होते हैं, कंप्रेशन रिंग और ऑयल रिंग।
इसके बाद अगर हम डायग्राम की बात करें तो layout diagram of piston ring, तो आप देख सकते हैं पूरा पिस्टन का एक डायग्राम है। इसके अंदर रिंग भी दिखाए गए हैं। टॉप कौन सी है, टॉप कंप्रेसर रिंग होती है। इसके बाद सेकंड कंप्रेसर रिंग होती है, यानी Engine में क्या होती है, डबल कंप्रेसर रिंग होती है और सिंगल क्या होती है, ऑयल रिंग का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम ऑयल कंट्रोल रिंग बोलते हैं। और ऊपर की होती है कंप्रेसर रिंग। इसके बाद स्नैप रिंग, जो इसको रिस्ट पिन, ये इससे जो जोड़ा जाता है connecting rod का जो स्मॉल एंड होता है उससे गुडविन पिन के द्वारा। इसके साथ ही connecting rod को भी इसके साथ दिखाया गया है, connecting rod, इसके साथ बेरिंग, connecting rod कैप, ये पूरी एक असेंबली है जो connecting rod और पिस्टन की है। ऊपर का जो हिस्सा है उसको हम बोलते हैं पिस्टन क्राउन। इसके बाद हम बात करते हैं connecting rod की। Connecting rod it is usually steel forging of circular rectangle. ये एक स्टील फोर्जिंग का एक सर्कुलर रेक्टेंगल के रूप में इसकी जो शेप होती है और इसका जो डिज़ाइन होता है वो किस तरह आई टी एंड एच, यानी इंग्लिश का जो लेटर आई टी और एच होता है, इस प्रकार में इसका क्या है, इसकी बनावट होती है और इसके पॉलिश की, की होती है पूरी। इसका जो स्मॉल एंड होता है वो किससे कनेक्ट होता है, पिस्टन पिन के थ्रू पिस्टन से, और जो बिग एंड होता है वो इसका किससे कनेक्ट होता है, कनेक्ट Crankshaft से। Big end is connected to the crank by crank pin के साथ और स्मॉल एंड पिस्टन पिन के साथ। It passes for the transfer of lubricant oil from big end bearing to the small end bearing. इसके अंदर होल होते हैं अंदर की तरफ जो क्या करते हैं, पासेस करते हैं, जो लुब्रिकेशन ऑयल होता है वो बिग एंड से स्मॉल एंड की तरफ पूरा लुब्रिकेंट करता रहता है ज्वाइंट को, ताकि चिकनाई बनी रही। connecting rod की हम बात करें डायग्राम की, तो आप चित्र के माध्यम से भी अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इसके मुख्य हिस्से जो आप देख सकते हैं, जैसे rod bolt, I beam, connecting rod पूरा हो गया हिस्सा, rod small end, rod nut, rod bearing insert, ये सभी इसके कुछ मुख्य हिस्से हैं जिससे ये बनी होती है। इसके बाद आता है crank and crankshaft. The crankshaft is an engine components that convert the linear motion of the piston into rotary motion, यानी लीनियर मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करती है। कौन होती है वो, Crankshaft बोलते हैं उसको। The crankshaft is the main rotating component of engine. जो मेन रोटेटिंग कंपोनेंट है Crankshaft Engine का, and is commonly made of ductile iron, और डक्टाइल आयरन की ये बनी होती है। Both crank and crankshaft are steel forged, यानी स्टील फोर्क की बनी होती है crank and crankshaft. Machine to smooth finish, machine, machine के द्वारा स्मूथली पूरी फिनिश की जाती है। The two are held together by mean of a key. Crankshaft is supported in main bearing and has a heavy wheel called flywheel to even out the fluctuation of torque. यानी इसका जो एक सिरा किससे कनेक्ट होता है, मेन बेयरिंग के साथ, जिसके ऊपर फ्लाई व्हील लगा होता है। The power required for any usable purpose is taken from crankshaft only. The crankshaft is the backbone of the engine. इसको हम अपनी क्या बोलते हैं, रीढ़ की हड्डी की रूप, रीढ़ की हड्डी भी इसको बोला जाता है Engine की।
अगर हम इसके लेआउट डायग्राम की बात करें तो ये जो आपको दिखाया गया चित्र, इसमें पूरा क्या है, Crankshaft, क्रैंक एंड Crankshaft का पूरा एक चित्र है जिसके माध्यम से आप इसको समझ सकते हैं कि Crankshaft का डिज़ाइन कैसी होती है, बनावट कैसी होती है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है और इसके अलग अलग हिस्से हैं। जैसे एक कनेक्ट, एक सिरा इसका फ्लाई व्हील से होता है, दूसरा मेन बीरिंग जर्नल से, और इसके जो क्रैंक पिन ऑयल होल होते हैं, मेन जर्नल्स होते हैं, वेब होती है, इनके अलग अलग ये मुख्य हिस्से हैं। पिस्टन पिन और रिस्ट पिन। पिस्टन पिन क्या होती है? Piston pin provide the bearing for the oscillating small end of the connecting rod. यानी जो पिस्टन पिन या रिस्ट पिन किसको बोलते हैं, जो जो पिस्टन से connecting rod जो का जो स्मॉल एंड कनेक्ट होता है उसको हम क्या बोलेंगे, पिस्टन पिन भी बोल सकते हैं, रिस्ट पिन भी बोल सकते हैं। और इसके अलग अलग रिस्ट पिन है जो इसके अलग अलग हिस्सों के बारे में पूरा डिस्क्राइब किया गया है चित्र के माध्यम से। जैसे इसको गुडगिन पिन या रिस्ट की रिस्ट पिन भी बोलते हैं, गुडगिन पिन भी बोलते हैं। नीडल स्लीव बीयरिंग है इसके अंदर, सर्क्लिप है जो इसको इसको पूरा जोड़ने के बाद इसके ऊपर लॉक की तरह काम करती है। Short arm of connecting rod है। तो ये पूरा इसका जो एक असेंबली है वो आपको चित्र के माध्यम से भी दिखाई गई है। इनलेट वाल्व क्या होता है? Inlet valve, this valve control the admission of the charge into the petrol engine और air into diesel engine during suction stroke of the engine. यानी सक्शन स्ट्रोक के दौरान, यानी हमने चार स्ट्रोक पढ़े थे ना, suction stroke, compression stroke, power stroke और एग्जास्ट। तो जो सबसे पहला स्ट्रोक होता है सक्शन स्ट्रोक, उस दौरान इनलेट वाल्व के अंदर क्या होता है, जो चार्ज होता है पेट्रोल इंजन के मामले में एयर फ्यूल का जो चार्ज होता है वो एंटर करता है, और डीजल इंजन के मामले में हम बात करें तो जो एयर होती है वो अंदर एंटर करती है इनलेट वाल्व के थ्रू। और आपको चित्र के माध्यम से भी एक वाल्व का डायग्राम दिखाया गया है जिसमें आप देख सकते हैं वाल्व की ऊपर सबसे टिप है, नीचे का जो है कंबसन फेस है, हेड है, फील्ड है, सीट फेस है, स्टीम है। तो ये सभी कुछ मुख्य हिस्से हैं जो इनलेट वाल्व के हैं। इसके बाद हम बात करें एग्जास्ट वाल्व की। The removal of exhaust valve gases after doing work on the piston is control by the valve. यानी जो एग्जास्ट वाल्व का काम क्या होता है, जब गैस एक्सेस गैस बच जाती है पूरा कंप्लीट काम होने के बाद, वर्क कंप्लीट करने के बाद पिस्टन के द्वारा, तो जो गैस होती है उसको क्या है फिर पिस्टन के द्वारा उसे बाहर निकाला जाता है और एग्जास्ट वाल्व के रास्ते से, यानी जो एग्जास्ट वाल्व है वो ओपन हो जाता है और उससे फिर क्या है दो जो धुआँ है वो क्या है वो बाहर निकलता है। तो एग्जास्ट वाल्व का भी आप चित्र के माध्यम से भी इसको देख सकते हैं। इसके बाद आता है वाल्व स्प्रिंग। वाल्व स्प्रिंग का क्या काम है, the valve are kept close by the valve spring. यानी जो वाल्व होते हैं उनको क्या है पूरा क्लोज रखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, यानी वाल्व को ओपन करवाना है, क्लोज करना है, तो ये जो स्प्रिंग होता है ये फ्लक्चुएट करता है वाल्व को अप डाउन करवाने में। तो ये आप चित्र के माध्यम से भी वाल्व स्प्रिंग का चित्र देख सकते हैं, जैसे आपको सामने दिखाया गया है वाल्व लगे हुए हैं दोनों, और वाल्व के बीच में क्या है स्प्रिंग, आपको देखकर उसे समझ सकते हैं। इसके बाद आता है इनलेट मैनिफोल्ड। इनलेट मैनिफोल्ड क्या होता है? It is the passage which carries the charge from carburettor to the petrol engine और only air to the diesel engine. यानी इनलेट मैनिफोल्ड के अंदर क्या होता है, जो पेट्रोल इंजन की हम बात करें तो इसके अंदर क्या है, जो मिक्सर होता है वो कैरी करता है, और इसके बाद अगर हम डीजल इंजन की बात करें तो वो क्या है, जो केवल हवा होती है उसको कैरी करता है। तो ये इनलेट मैनिफोल्ड का कार्य है। इनलेट मैनिफोल्ड का आप चित्र के माध्यम से भी इसको अच्छी तरह समझ सकते हैं। इसके बाद है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड। एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड का वही, जैसे it is the passage which carry, ये क्या कैरी करता है, एग्जॉस्ट गैसेज होती है from the exhaust gases from the exhaust valve to the atmosphere, यानी वातावरण के अंदर जो एक्सेस गैस होती है उसको क्या करता है, ये कैरी करके बाहर निकालता है। और इसके बाद इसके मुख्य हिस्सों के साथ ये आपको चित्र के माध्यम से भी दिखाया गया है, जिसमें गैस किट है, साथ में एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है, इसके नट एंड बोल्ट है। तो ये पूरा चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। Cam shaft, cam shaft, the function of the cam shaft is to operate the intake and exhaust valve through the cam. यानी केम्स के थ्रू क्या किया जाता है, जो केम शाफ्ट है उसके उसको वो क्या करती है, इनलेट इन और एग्जॉस्ट वाल्व होती है उसको ऑपरेट करवाती है। और कौन ऑपरेट करते हैं, cam follower, push rod, rocker arm, ये सभी मिलकर के क्या करते हैं, इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व को क्या करते हैं, ऑपरेट करते हैं, यानी अप डाउन करवाते हैं, किस कौन से वाल्व को किस टाइम खुलना है और कौन से वाल्व को किस टाइम बंद होना है। The cam shaft is driven positively from the crankshaft at the half the speed of the crankshaft, यानी Crankshaft की हाफ दी स्पीड के बाद आधी स्पीड के अनुसार क्या ये ड्रिवन होती है, जैसे हाफ राउंड के बाद फिर क्या ये प्रोसेस होता है केम शाफ्ट का। और केम शाफ्ट का आप चित्र के माध्यम से भी इसको देख सकते हैं। इसके बाद है cam and cam follower. It is made of a required profile to given desire motion to the valve through the follower. यानी जो केम फ्लोवर है वो क्या करते हैं, एक डिज़ायर, एक इच्छा अनुसार जो मोशन होती है वो देते हैं वाल्व को। जो वाल्व इंजन के अंदर होते हैं ना, इनलेट और एग्जॉस्ट वाल्व, उनको एक डिज़ायर मोशन के अनुसार उनको ऑपरेट करते हैं। उनको हम क्या बोलेंगे, केम एंड केम फ्लोवर बोलेंगे। जैसे आप चित्र के माध्यम से भी देख सकते हैं, जो येलो कलर का आपको केम दिखाया गया है उसके ऊपर फॉलोवर लगा हुआ है, वो उसको क्या कर रहा है, डिज़ायर मोशन के अनुसार उसको क्या है ऑपरेट करता है। ये इसके कुछ नीचे इसके अलग अलग प्रकार के दिखाए गए हैं डायग्राम के थ्रू। इसके बाद आता है push rod and rocker arm. The motion of the cam is transmit to the valve through the push rod and rocker arm. यानी पुश रोड रॉकर आर्म के थ्रू क्या है, जो जो केम है उसकी जो मोशन है उसको क्या किया जाता है, ट्रांसमिट किया जाता है वाल्व के थ्रू। तो पुश रोड और rocker arm these link together are also known as valve gear, और इनको हम क्या बोलते हैं, वाल्व गियर भी बोलते हैं। और आप चित्र के माध्यम से इसको समझ सकते हैं, जैसे नीचे क्या है पुश रोड है, ऊपर क्या है रोकर आर्म है, फिर इसके नीचे क्या लगा हुआ वाल्व लगा हुआ है और वाल्व स्प्रिंग है। तो ये पूरा इसको क्या करती है, पूरा इसको ऑपरेट करती है वाल्व को अप डाउन। इसके बाद है क्रैंक केस। क्रैंक केस की हम बात करें, it is the base which hold the cylinder and crankshaft. It is also serve as the sump for the lubricating oil. ये इसके अंदर क्या है, पूरा लुब्रिकेटिंग ऑयल इसके अंदर सर्व होता है। एंड बेस, ये नीचे का पूरा जो बेसमेंट है एक, उसको हम क्या बोलते हैं, क्रैंक केस बोलते हैं। सिलेंडर एंड क्रैंक केस जो इसके साथ पूरा होल्ड होते हैं। और आप चित्र के माध्यम से इसको देख सकते हैं कि जो क्रैंक केस है वो उसका डिज़ाइन कैसा होता है। तो इसी के साथ है साथियों, आपका ये जो Part-2 है Engine and it's component का, आज हमने Engine के मुख्य हिस्सों के बारे में डिस्कस किया है। बाकी के हिस्से हैं उसका हम Part-3 में करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी हद तक समझ में आया है। आप हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल एडुटेक गुरुजी को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और शेयर भी ज़रूर करें। इसी के साथ सभी साथियों को मेरा नमस्कार।